तो मैंने इसे एक दिन की धूप लगाई थी, मैंने सुबह बनाया था, दिन भर की धूप लगाई और ये अचार खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो गया। तो हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Mumma ki Rasoi में। जैसे कि सर्दियां चल रही है और सर्दियों के मौसम में अचार काफ़ी बनाते हैं, नींबू का बनाते हैं, मिर्ची का बनाते हैं और जो भी आती चीज़ें सभी बनाते हैं। कैरी के अलावा सभी के अचार सर्दियों में ही बनते हैं और काफ़ी चीज़ें स्टोर भी की जाती है सर्दियों के मौसम में, नींबू का रस। तो आज हम बना रहे हैं नींबू का अचार, जो कि बनाएंगे हम इंस्टेंट, और वो चलेगा एक साल से ऊपर, एक साल दो साल जितने भी आप चलाना चाहते हो जब तक चलेगा, ख़राब नहीं होता। तो चलिए देखते हैं हम किस तरह से बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं 500 ग्राम नींबू। इन्हें मैंने धो के साफ करके सुखा लिए और इन्हें पोंछ लिए। अब इन्हें हमें काटना है और मैं बनाऊंगी इसे कुकर में। कुकर लो आप स्टील का, ये नहीं कि एल्युमिनियम का ले ले। बस इनके अगर आप बड़ा पीस रखना चाहते हो तो इस तरह से रख लीजिए और छोटा रखना चाहते हो तो मैं इनके चार पीस करूँगी। और इनका हमें रस नहीं निकालना, बस इनके बीज निकालने हैं। कुछ बीज रह भी जाएं तो कहीं दिक्कत नहीं है। मैं इस तरह से कुकर में डालती जाऊंगी साथ के साथ। बाकी तो ज़्यादातर अचार तो हम धूप में रखते हैं। अब आपको इसे कहीं भी रखने की आवश्यकता नहीं है, बस काटो, कुकर में उबालेंगे और सभी मसाले डालेंगे और ये खाने के लिए रेडी हो जाएगा। तो आप किस तरह से अचार बनाते हो वो भी आप मुझे बता सकते हो। मैं तो इसी तरह से बनाती हूँ और मेरा एक साल से ऊपर, मतलब इतना ही बनाओ आप, ज़्यादा क्यों बनाते हो। अगर ज़्यादा बनाते हो तब भी अचार कहीं भी ख़राब नहीं होगा, ये हमारी गारंटी है। तो इस तरह से हम सभी के बीज निकाल लेंगे और कोई भी ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं है आपको। इनका रस निकालो या ऐसे करो, बाकी तो आपको रस निकालना पड़ेगा, फिर इसे पंद्रह दिन तक आपको धूप में लगाना पड़ेगा, तो ये काम नहीं करने पड़ेंगे। तो आप पहले थोड़ा सा अचार बना के देख लें, अगर आपको पसंद आता है तो फिर आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा के ज़्यादा बना सकते हैं। तो सभी के बीज निकाल के मैं कुकर में डाल दूँगी। तो मैंने सभी नींबू को काट लिया है, ढक्कन लगा देंगे और अब हमें इसमें दो सीटी लेनी है। गैस फुल रखूँगी मैं और दो सीटी आने के बाद मैं गैस बंद कर दूँगी और फिर जब इसकी भाप ख़त्म होएगी, जब हम चेक करेंगे, सभी मसाले बाद में डालेंगे। तो मैंने इसमें दो सीटी ली थी, भाप ख़त्म हो गई है। अगर ठंडा हो जाए तो आप इसे दोबारा गर्म कर लें। देखिए हमने इसमें पानी नहीं डाला और कहीं भी जला नहीं। अब इसमें मैं बाउल में निकाल लेती हूँ ताकि सभी चीज़ दिख जाएगी अच्छी तरह।
देखिए, कुकर बिल्कुल साफ है। अब हमने 500 ग्राम नींबू लिए थे तो 250 ग्राम हमें चीनी डालनी है। कप से नापे तो एक कप फुल ऊपर तक भरी हुई है, 250 ग्राम चीनी है। इसे डाल देंगे और एक बार हम मिक्स कर लेंगे। चाहो तो आप चीनी को गला सकते हो गैस पे रख के, एक तार की सीट, एक तार की चाशनी लेके फिर नींबू डाल दीजिए, लेकिन मैं इसी तरह से बनाती हूँ, जैसे मैं बनाती हूँ बस वैसे ही मैं बता रही हूँ आपको। अब इसमें मसाले डालेंगे तो मैंने वन फोर्थ चम्मच हींग लिया है, एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच मैंने कालुज़ी लिया है, ये ऑप्शनल है, इससे अचार थोड़ा सुंदर दिखता है। दो चम्मच लाल मिर्ची लिए, लाल मिर्ची अगर तीखी हो तो आप कम कर सकते हो, मेरी तीखी नहीं है। आधी चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है, इसमें सभी मसाले आ जाएंगे। एक चम्मच सादा नमक और एक चम्मच काला नमक। अगर आप इसमें और भी चीज़ ऐड करना चाहते हो, दाना मेथी, तो आप दाना मेथी भी डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हो। तो देखिए अब इसे हम मिक्स कर लेंगे और बस शाम तक इसमें चीनी गल के रेडी हो जाएगी। चाहो तो आप इसे अब धूप में रख दीजिए। अब मैं इसे धूप में रख देती हूँ ताकि ये जल्दी से इसमें चीनी गल के रेडी हो जाएगी। तो बस शाम को इसको बताती हूँ। मैं इसको सुबह बना रही हूँ और अब चीनी गलने के बाद मैं इसे आपको बताती हूँ कि देखिए कितनी जल्दी ये खाने के लिए रेडी है। तो मिलते हैं शाम को। तो मैंने इसे एक दिन की धूप लगाई थी, मैंने सुबह बनाया था, दिन भर की धूप लगाई और ये अचार खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो गया। तो एक दिन में ही अगर आप अचार बनाना चाहते हो तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। और बाकी तो ये धीरे-धीरे इनके छिलके काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगे। अगर आप एक साल के लिए बनाना चाह रहे हो तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें और तुरंत बना के खाना चाहते हो तब भी आप इस तरह से ज़रूर बना के देख सकते हो। तो इसे कोई भी एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रख दीजिए, फ्रिज में नहीं रखे, बाहर ही रखे। तो बस मैं सारा अचार इसमें डाल दूंगी। तो ये हमारा अचार नींबू का खट्टा मीठा बन के रेडी हो गया है। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करो। ट्राई करने के बाद मुझे ज़रूर बताना कि अचार कैसा बना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.